4, 3, 2, 1 भाईयो, भुगोर, परवत और समुद्र ने भारत के स्वरूप का निर्माड किया है कोई मानो संस्था इसके आकार को बदल नहीं सकती और नहीं उसके अंतिम लक्ष में बाधक बन सकती है आर्थिक परिस्थितियों और अंतराश्ट्री मामलों की लगातार मांगों के कारण भारत की एकता और भी आवश्यक हो गई है भारत के जिस चित्र को हमने अपने दिलों में संजोया है वह सदा हमारे दिलों और दिमागों में रहेगा अखिल भारती कॉंग्रेस समिती गंभीरता से यह विश्वास करती है कि जब वर्तमान भावनाओं की उतेजना समाप्त हो जाएगी तो भारत की समस्याओं को उचित परिप्रेक्ष में देखा जाएगा और भारत में दो राष्ट्रों के असित्व के जूठे सिधान्त को समा का त्याग कर देंगे सामानितह राष्ट्रेता जाति भाशिय अत्वा भगोलिक तत्वों पर आधारित होती है परन्तु इसलाम का अलग अस्तित्व है जो अन्यधार्मिक वर्गों में मिस्रित नहीं होता पश्पन वर्ष की स्वतंत्र धर्म निर्पेक्ष राष्ट्रेत के बाद आज भी कई जिम्मेदार मुसलिम नेता दावा करते हैं कि मुसल्मान अलग राष्ट्र है एक जिम्मेदार दल द्वारा इतने अधिक करुणा जनक और आत्न भ्रामक प्रस्ताओं की कल्पना भी नहीं की जा सकती जितनी की अखिल भारतिय कांगरेस समिती ने 15 नेता ठक चुके थे और बुढ़े हो रहे थे आदर्शवात की जिस ज्वाला ने उन्हें 26 वर्ष पूर्व प्रेरित किया था उसका जोश ठंडा होने लगा था कांगरेस का विकास सदा ही बदलते नेत्रित्व के माध्यम से हुआ था परन्तु पिछले 25 वर्षों में वह नेता कांगरेस की सत्ता संभाले हुए थे उनके व्यक्तित्व और उनके त्याग ने उनको जो ख्याती प्रदान की थी उनको जो बल प्रदान किया था उसको कोई युवा नेता चुनोती देने का साहस नहीं कर सकता था विभाजन के विरोध में केवल एक ही स्वर्था और वह था गांधी जी का, परन्तु वे भी बहुत बूढे हो गए थे और उनका स्वास्थ भी ठीक नहीं था उन्होंने अखिल भारतिय कांग्रेश समिती से प्रस्ताव स्विकार करने के लिए कहा यदि वे नई कारेकारणी समिती और नई अंतरिम सरकार के लिए नई नेता नहीं चुन सकते प्रस्ताव को पहले कार्य समिती ने पास किया गांधी जी से विशेश रूप से प्रार्थना की गई थी कि वे उपस्थितों और सभा को संभोधित भी करें लेखक अखिल भारतिय कांग्रेश समिती की बैठक में उपस्थित था गांधी जी का भाषण स्पष्ट रूप से उनके दुख का दियोतक था उन्होंने कहा कि उनके विचार सर्व विधित हैं फिर भी उन्होंने अखिल भारतिय कांग्रेश समिती को प्रस्ताव पास करने की सलाह दी उन्होंने कहा कि अखिल भारतिय कांग्रेश समिती को इसे रद करने का अधिकार है परन्तु किसी ने इसका उत्तर नहीं दिया। उस समय बिटेन भारत से चले जाने के लिए और अपनी समराजिवादी धाक छोड़ने के लिए उत्सुक था। अब यह भूज उनके लिए बहुत भारी हो गया था। एशिया के राजनितिक पुनरुथान की उठती हुई लहर क नियंत्रित करना था।